नमस्कार, आप देख रहे हैं Education India और मैं आपके साथ हितेश गोस्वामी। अभी हम बात करने जा रहे हैं बिहार पंचायत चुनाव के आठवें चरण के परिणामों के बारे में। दरअसल आज हमारे सामने बिहार पंचायत चुनाव के आठवें चरण के परिणाम आ रहे हैं। ऐसे में आपको Education India लाइव परिणाम बताने जा रहा है। अगर आप इससे ज़्यादा परिणाम देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में हमने आपको लिंक दे रखा है, वहां जाकर आप परिणाम देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से परिणाम हमारे सामने आ रहे हैं। सबसे पहले हम पूर्वी चंपारण जिले के मोतिहारी सदर की झिटकैया पंचायत की बात करें तो यहाँ से मुखिया पद पर गीता देवी ने जीत दर्ज कर ली है। इसके बाद अगर हम नौरंगिया पंचायत की बात करें तो यहाँ से रमेश कुमार यादव निर्वाचित हुए हैं। वहीं पीपरा कोटी की टिकेता गोविंदपुर पंचायत से मुखिया पद पर सबीला खातून को जीत दर्ज हुई है। अगर बात कर ले हम मुजफ्फरपुर में गायघाट प्रखंड की बागाखाल पंचायत की तो यहाँ से मुखिया पद पर विभा देवी विजय घोषित हुई है। बक्सर जिले के भी कुछ परिणाम हमारे सामने आ रहे हैं। अगर बक्सर की चौसा प्रखंड की मनारपुर पंचायत की बात करें तो यहाँ से मुखिया पद के लिए ममता कुमारी को जीत दर्ज हुई है। भोजपुर जिले में मुखिया पद के लिए भी हमारे सामने परिणाम आया है। इंदु देवी यहाँ पर मुखिया पद के लिए चुनी गई है। भोजपुर जिले की पंचायत की बात कर रहे हैं। आपको बता दें इंदु देवी मात्र दो वोटों से जीती है। कैमूर के रामगढ़ प्रखंड की महुअर पंचायत से भी हमारे सामने परिणाम आया है। यहाँ से बेचैन शर्मा मुखिया निर्वाचित हुए हैं। वहीं पटना के पंडारक प्रखंड की डिवर पंचायत से रिमा देवी ने जीत दर्ज की है। मुखिया पद की बात कर रहे हैं। वहीं गोपालगंज के थावे प्रखंड की इंद्रवा अब्दुल्ला पंचायत से तबस्सुम आरा जीती है। वहीं आपको बता दें सीतामढ़ी के रीगा प्रखंड की मुलाकीपुर पंचायत से मुखिया प्रत्याशी नंदनी कुमारी को जीत मिली है। ग्यारह सौ पिचासी वोटों के साथ ही जीते हैं। वहीं सूपी प्रखंड की बहरवा पंचायत की बात करें तो यहाँ से रंजीत दास मुखिया पद के लिए चुनाव जीत गए हैं। मोतिहारी सदर प्रखंड की ध्रुव लखोरा पंचायत की बात करें तो यहाँ से निवर्तमान मुखिया अनीता देवी चुनाव हार चुकी है। जमुई की हरकार पंचायत की बात करें तो यहाँ से मुन्ना शाह मुखिया पद के लिए चुनाव जीत गए हैं। वहीं मुजफ्फरपुर के बंदरा प्रखंड की बड़गांव पंचायत से मुखिया पद पर अब्दुल सत्तार को चुनाव में जीत हासिल हुई है। वहीं अगर जमुई की बेला पंचायत की बात करें तो यहाँ से आशा देवी को जीत हासिल हुई है। आशा देवी लगातार तीसरी बार जीती है। इस प्रकार से अब तक के कुछ परिणाम जो कि हमारे सामने आए हैं। आप किस जिले से, किस प्रखंड से और किस पंचायत से ये वीडियो देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताइएगा। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अभी लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए बने रहिए आप Education India के साथ। धन्यवाद।